बता दें कि आलोट नगर में एक ऐसी कॉलोनी है जिसमें वरिष्ठ अधिकारी भी रहते हैं। देखा जाए तो इन अधिकारियों का भी ध्यान इस ओर नहीं है। कॉलोनी वासियों का कहना है कि हमारे घरों के सामने गंदे पानी, मलमूत्र से गड्ढे भर जाते हैं। इन्हीं गड्ढों के आसपास ही छोटे छोटे बच्चे भी खेलते रहते हैं, जिससे बच्चों को बीमारियां होने का डर रहता है। रहवासियों का कहना है कि पूर्व में भी इन्होंने नगर परिषद सीएमओ को आवेदन दिया, लेकिन न तो नगर परिषद के पार्षदों ने इस ओर ध्यान दिया, न ही अध्यक्ष ने इस ओर ध्यान दिया। लगातार वार्ड में हो रही परेशानियों से रहवासी परेशान हो रहे हैं। आखिर इन समस्याओं का जिम्मेदार कौन है?